आज हम रीडिंग बुक 1, 2, 3 ग्रेट 3 प्लस में नमबर 14 सीखने जा रहे हैं आपने बच्चे को सबसे पहले नमबर 14 की अडेंटिफिकेशन करवानी है नमबर 14 बोलना सिखाना है 14 अबजेक्ट्स को काउंट करना सिखाना है और at the end आपने बच्चे को 14 लिखना सिखाना है तो चलते हैं अपने आज के लेसन की तरफ जी तो बच्चों आप तयार हैं एक नया नमबर सीखने के लिए बिल्कुल मैं भी तयार हूँ इसको सीखने के लिए और ये है 10 and 4, 14 जी इस इस 10 and 4, 14 क्या होता है जब हम 10 के अंदर 4 more add करते हैं तो वो 14 बन जाता है ओके स्टुडेंट्स, लेट्स काउंट इसको देखें, ये क्या है? वाटर कलर्स, वेरी गूट आपको वाटर कलर्स के बारे में पता है? तो अब हमने इनको काउंट करना है क्या किया बचलता करनी ले कि आ tahu कि दो आपकी देना आपकी वाटर कलर्स वाल कर टाक रोल न च्टर करदे एंट्डींटम्टीं एंट्स, वाटर वनलती लेगताँ रोलतींट्स, Okay, now add an other picture, look at those umbrella, we can use umbrella in rainy seasons. So let's count how many umbrellas are there, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10, we can add 4 more to 10, 11, 12, 13 and 40. By adding 4 more to 10, it will be 14, clubbing, you did a great job. अब आपको 14 तक काउंटिंग आ गई है, very nice. जी तो बच्चों, अब हम सीखेंगे 14 नमबर को लिखना कैसे है, आपको याद है कि हमने 13 नमबर लिखना सीखा था, हमने 10 और 3, 13 सीखा था, बस इसी तरह से आपने 14 भी सीखना है. 1 and 4, क्या बना? 14. पहले आप 1 लिखेंगे, then 4, ये बन जाएगा 14. 14. Very good. याद रखना है कि अगर आपकी मामा ने आपको 10 रुपीज दिये और आपके पापा ने आपको 4 रुपीज दिये, तो आपके पास कितने बन गए? 14. Very nice. Dear Teachers, आपने बचे को इसी तरह से number 14 की identification करवानी है. बचे के साथ fun activities करवाके आपने बचे को 14 objects को count करना सिखाना है. आप ready available materials का भी इस्तमाल कर सकती हैं और इसके बाद आपने बचे को pre-writing practice करवानी हैं, जिसमें हवा में लिखवाईए, बचे को कहिए कि वो अपने पार्टनर की back पर लिखे, अपनी बुक के outer cover पर लिख सकता है, अपने bench पर लिख सकता है, आप उसे sand tray प्रवाइट कर सकती हैं, जिसके अंदर वो 14 number की shape को लिखना सीख जाएगा. इसके बाद अच्छे तरीके से pre-writing practice करवाने के बाद आप जवेद publishers की तरफ से provided writing books का इस्तमाल करेंगी, जिसके अंदर बच्चा properly number 14 को लिखना सीख सकेगा. class work में आप class का section करवाएंगी और homework में करने के लिए उसे homework का section देंगी. वहाँ पर मुझूद 14 objects में बचा color करेगा, बचा enjoy भी करेगा और साथ उन objects को count करेगा. उमीद करते हैं कि हमारा ये lesson आपके लिए बहुत वाइदमन साबित होगा, अपना बहुत सारा खयाल रखिएगा और जुड़े रहिए बोलती किताबों के साथ.